आप सभी का स्वागत है success key98 में। और जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और एक बात, जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन रहे हैं ssc cgl के एग्जाम में, वो कृपया कर कर जिनका भी एग्जाम 10+2 का या एनटीपीसी का या रेलवे कोई सा भी एग्जाम होने वाला है, कम से कम वो लोग देखिएगा, क्योंकि ये टीसीएस वेंडर जो है वो एग्जाम कंडक्ट करवा रहा है। और एक बात, अभी जितने भी क्वेश्चन मैं आप सभी को दिखाता हूं वो सारे क्वेश्चन जेन्युइन है और विश्वास मानो हर एक क्वेश्चन पढ़ाया हुआ है। जब क्वेश्चन दिखाऊंगा ना तो आप बोलेंगे भैया आप अपने क्लास का क्वेश्चन करवा रहे हैं क्या, लेकिन ये जेन्युइन क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आया हुआ है। और इसका पूरा पीडीएफ आपको success key98 के टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा, वहां से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा ताकि एग्जाम से पहले आप रिवीजन कर पाओ आने वाले एग्जाम के लिए। टेलीग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और शाम को चार बजे, शाम को चार बजे आपका दूसरा और पहला शिफ्ट का भी क्वेश्चन करवा दूंगा। जितने क्वेश्चन आप अपने पास रख सको एग्जाम का रखो, और सारे क्वेश्चन जेन्युइन मैं करवाता हूं। देखो आज का क्वेश्चन क्या बना है आपका, पहला क्वेश्चन बना है आप सभी का, अनटचेबिलिटी जो है वो किस अनुच्छेद के अंदर आता है, तो आर्टिकल 17। कुछ दिन पहले बताया गया क्वेश्चन है आप सभी को, छो-, सबसे छोटी उम्र की पीएम एक से दो दिन पहले रात को 11:30 बजे वाले क्लास में मैंने आपको बताया था यंगेस्ट पीएम कौन है, सन्ना मैरिन, फिनलैंड का, याद करो। मैंने दो दिन पहले रात को 11:30 बजे वाले क्लास में पूरा जोड़ देकर बता रहा था सबसे यंगेस्ट पीएम कौन है, सन्ना मैरिन। अगला साउथ एशियन गेम 2019 का कहां पर हुआ है, काठमांडू में, नेपाल। अगला आर्मी चीफ कौन है, मनोज मुकुंद नरवाने। देखो भैया अपने क्लास का क्वेश्चन करवा रहे, बिल्कुल नहीं, एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। ईरान के राष्ट्रपति कौन है, हसन रोहानी। कौन है ईरान के president, Hassan Rouhani. World bank के चीफ प्रेसिडेंट अध्यक्ष कौन है, डेविड मालापास। एग्जाम का क्वेश्चन है। आरबीआई गवर्नर के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है, हालांकि मुझे डाउट है, लेकिन बहुत जगह लोग बोल रहे हैं नहीं भैया क्वेश्चन ये पूछा है एग्जाम में कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गवर्नर, हद है ऐसा क्वेश्चन। शक्तिकांत दास। इंडिया का जीडीपी क्या है करेंट, तो थर्ड क्वार्टर में जनवरी महीना में 4.7% करेंट की बात कर रहे हैं। रिपो रेट करवाया हुआ है, जब क्वेश्चन करवाया था तो मैंने करेक्शन करवाकर आपको बोला था 5.15 जो है वो आप सभी नोट कर लो। डब्ल्यूईएफ उसके अनुसार इंडिया का ग्रोथ क्या रहने वाला है 2020 में वर्ल्ड इकोनॉमिक फॉरम के अकॉर्डिंग, तो 5.8%।
हाँ, अगला क्वेश्चन, आईबीएम के सीईओ कौन है, ये आपसे पूछा है। उनका नाम है आपका अरविंद कृष्णा। इसीलिए रात को जब भी मैं क्लास करवाता हूं आप सभी को हमेशा बोलता हूं, बस क्वेश्चन को रटो मत। ये नहीं कि क्वेश्चन जब करवा रहे तो क्वेश्चन पढ़ते हुए निकल रहे हैं। जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं लिखाता हूं बोर्ड में ना, उसको देखो। सीईओ, बैंक का टैगलाइन, बैंक का हेडक्वार्टर, प्रेसिडेंट, पीएम, गवर्नर, ये सब आपको देखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको मिला है इंग्लिश के क्षेत्र में? अमिताभ घोष। क्वेश्चन करवाया हुआ है। अच्छा, एक चीज आप नोटिस कर रहे हैं क्या कि ज्यादातर जो क्वेश्चन है वो आपका करंट का टच कर रहा है। अगर मैं यहां पर आर्टिकल 17 को भी करंट से ही मान लूं, क्योंकि ये सब टॉपिक क्या है, ये सब टॉपिक तो हालांकि संविधान से है, लेकिन आप एक बार नोटिस करोगे ये सब जो टॉपिक है वो ट्रेंडिंग टॉपिक है, आज के डेट में चर्चा वाला टॉपिक है, तो इसको आप करंट से जोड़ सकते हो। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह क्वेश्चन। देखो आर्चरी में गोल्ड मेडल किसने जीता है खेलो इंडिया, अभी जो हाल फिलहाल गेम हुआ, कृतिका शर्मा। हाँ, ये क्वेश्चन पूछा गया था आपके एग्जाम में। क्वेश्चन इस प्रकार था, जो नोट्स ऑफ ड्रीम ऑटोबायोग्राफी है ना, ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है, ये आपसे क्वेश्चन था। तो वहां पर आपका आंसर होता ए आर रहमान। ठीक है, यहां पर क्वेश्चन में ये आपसे नहीं पूछा था कि ए आर रहमान का ऑटोबायोग्राफी क्या है, आपसे एग्जाम में यह पूछा था कि जो नोट्स ऑफ ड्रीम है, जो ऑटोबायोग्राफी है, आत्मकथा है, वो किसका है, तो आप क्या बोलते हैं, वो ए आर रहमान का है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने, हर्षवर्धन ने अपने बड़े भाई राजवर्धन की मृत्यु के बाद 16 वर्ष की आयु में 1606 एडी में सिंहासन संभाला था। क्वेश्चन क्या था पहले आप वो सुन लो। क्वेश्चन आपसे ये पूछा था ना कि हर्षवर्धन जो थे वो किसके मृत्यु के बाद राजा बने थे, क्वेश्चन ये था। तो आंसर क्या है, मैंने पूरा आपके लिए टाइप कर दिया है इतिहास, एक बार अच्छे से पढ़ लो। क्वेश्चन में यह पूछा गया था कि हर्षवर्धन जो है किसके मृत्यु के बाद जो है वो राजा बने थे, तो हर्षवर्धन जो है वो अपने बड़े भाई राज्यवर्धन के मरने के बाद राजा जो है वो बने थे। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, गोल गुम्बज ये कहां पर सिचुएटेड है? ऑप्शन में बस आपका कर्नाटका था, लेकिन एग्जैक्ट आंसर मुझे पता नहीं है, बीजापुर भी वहां पर हो सकता है, लेकिन बहुत जन बोल रहे हैं कि नहीं भैया डायरेक्ट कर्नाटका था। तो अगर आपसे पूछे गोल गुम्बज कहां पर था तो आपका आंसर कर्नाटका होगा, लेकिन अगर ऑप्शन में बीजापुर होगा तो वो होगा हमारा सही आंसर, क्योंकि बीजापुर कर्नाटका के बीजापुर में जो है वो आपका गोल गुम्बज जो है वो सिचुएटेड है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, राजरानी मंदिर ये कहां पर स्थित है ये आपको बताना है। तो ये है आपका उड़ीसा में, और उड़ीसा से बहुत सारा क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन रहा है। जैसे मैंने कल भी देखा उड़ीसा के ऊपर बहुत सारा क्वेश्चन जो है वो बन रहा था। तो एक काम करिएगा, कोणार्क मंदिर जो है ना, कोणार्क, ये आप पढ़ लेना। कोणार्क मंदिर कहां पर है तो आप सभी को पता है उड़ीसा में। कोणार्क मंदिर किसने बनवाया था ये आप पढ़ लेना, क्योंकि उड़ीसा से क्वेश्चन बहुत बन रहा है। पूरी पुरी के ऊपर पढ़ लीजिएगा, पुरी किस भगवा-, भगवान का मंदिर है, ये सब आप थोड़ा उड़ीसा के बारे में आप सभी एक बार देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, यहां पर किस अनुच्छेद के तहत जो है वो स्वतंत्रता का अधिकार है, right to freedom under which article, article 19। ये सब जो टॉपिक आ रहा है ना, ये सब टॉपिक आप ये नहीं बोल सकते कि बहुत हार्ड है, ये सब टॉपिक बहुत ट्रेंडिंग है जो आज के डेट में हमारे इंडिया में बहुत ट्रेंड कर रहा है, जो चर्चा में है, जो आपको जानना चाहिए, वो क्वेश्चन आ रहा है आपके एग्जाम में। और करंट देख ही पा रहे हो, करंट वो आ रहा है आप सभी का जो बहुत ट्रेंडिंग और हाल फिलहाल का क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बाणभट्टा की पुस्तक, ये जो पुस्तक है बुक ऑफ बाणभट्टा, वह किसके दरबार में लिखा गया था? तो राजवर्धन। किसके कोर्ट में? तो राजा राजवर्धन। यानी दो क्वेश्चन आपका यहां से बना है, आ, राजवर्धन बोला हर्षवर्धन, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, हर्यंक वंश के संस्थापक कौन थे? बिम्बिसारा। यहां पर मुझे लग रहा है ये क्वेश्चन कल का है, लेकिन बहुत जन बोल रहे हैं भैया ये क्वेश्चन आज आया हुआ है। अगला क्वेश्चन हमारा, ये क्वेश्चन आपका आज के एग्जाम में था, ये क्वेश्चन क्वेश्चन था मगध राजधानी का नाम क्या है, ये आपसे पूछा था, या, या फोर्थ सेंचुरी था आपका। आंसर क्या होगा आपका? पाटलिपुत्र। इसको आप जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको दिखाए, मुझे सारे क्वेश्चन आए हैं, बस इस क्वेश्चन पर डाउट है कि ये क्वेश्चन आज के एग्जाम में था कि नहीं था, लेकिन जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको अभी दिखाया है, एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में फर्स्ट शिफ्ट में आया हुआ है। सेकेंड शिफ्ट का क्वेश्चन जो है मैं आपको शाम को 4 बजे वाले लाइव क्लास में जो है वो डिटेल करवा दूंगा। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि कुछ भी उठाकर मैंने दे दिया, जो क्वेश्चन आते हैं वही देते हैं। मुझे क्यों ना दो ही क्वेश्चन मिले, दो ही क्वेश्चन कराऊंगा जो, लेकिन जो एग्जाम में आ रहा है वो, ताकि आपके पास कलेक्शन रह पाए एग्जाम से ठीक पहले, ठीक है। सो और एक बात, सारा pdf आप प्लीज अपने पास रखिएगा ताकि आने वाले रेलवे या एसएससी के एग्जाम से पहले आप इसका एक बार रिवीजन कर पाओ, क्योंकि ये एग्जाम टीसीएस कंडक्ट करवा रहा है। और एक बात, एक बार आप सभी ये देख लो कि ना कहाँ गया आपका चार बजे, चार बजे जो क्लास है आपका, यहां पर मैं सेकेंड शिफ्ट के क्वेश्चन करा दूंगा। प्लस मैथ में जो क्वेश्चन आया है वो मैंने कल करवाया था, आज भी शाम को छह बजे मैथ का क्लास जो है उसमें मैथ के क्वेश्चन को मैं करवा दूंगा। लेकिन रात को साढ़े ग्यारह बजे तो क्लास जो है वो होगा ही होगा, क्योंकि ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी दिसंबर का करंट अफेयर चल रहा है, तो जो भी टेन प्लस टू के एग्जाम देने जाने वाले हैं, खास कर कर वो तो देखना ही देखना। और आप देख पा रहे हो कितने क्वेश्चन आपके एग्जाम में बस यहां से आ रहा है। सो जिनका भी आने वाला शिफ्ट है, जिनका भी, सभी को बेस्ट ऑफ लक, एग्जाम बहुत अच्छे से देना, टेंशन बिल्कुल मत लेना। आप सोचना कि आप एग्जाम से पहले बहुत अच्छी तैयारी की है, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना, क्योंकि मैंने हमेशा बोला जो टेंशन है ना वो एग्जाम खराब करने आता है। क्योंकि मान लो एग्जाम खराब हो भी गया टेंशन में, उसके बाद टेंशन चल जाएगा, टेंशन रहता नहीं है। इसका मतलब टेंशन का जो काम है वो बस एग्जाम खराब करवाने का है। तो टेंशन बिल्कुल मत लेना, बिल्कुल फ्री माइंड होकर एग्जाम दीजिए, बिना किसी टेंशन के एग्जाम काफी अच्छा जाएगा, ठीक है। सो बेस्ट ऑफ लक जिनका भी एग्जाम अब भी आने वाला है, आने वाले शिफ्ट में और कल, ठीक है ना। चलिए।